अगर आप भी spice money user हैं और अगर आपको ये नहीं पता है कि मोबाइल कैसे रिचार्ज किया जाता है तो हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि मोबाइल कैसे रिचार्ज किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है और फुल प्रोसेस किसी भी कंपनी का mobile recharge करना हुआ बहुत ही आसान spice money के द्वारा। तो चलिए हम अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और यहाँ पर spice money सब सर्च करके यहाँ पर अपना आईडी पासवर्ड डालते हैं। जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर ओटीपी आपसे मांगा जाता है जो आपका रजिस्टर्ड होता है। तो हमने ऑलरेडी लॉगिन करके लॉगआउट करके आपको हम बस यही बता रहे हैं कि रिचार्ज कैसे करेंगे। अगर spice money के सभी वीडियो रिलेटेड देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं कौन क्या चीज़ कैसे किया जाता है। तो हमारा इंटरफेस इस तरह का है। चलिए, कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, हम आपको ये बता देंगे बहुत ही आसान और इजी तरीके से। यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस लेता है और इस तरह से ओपन हो गया है। यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर जो मोर पर क्लिक करेंगे, जो मोर ऑप्शन है तीर के निशान वाले पर, और नीचे दिया हुआ है रिचार्ज, रिचार्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके mobile recharge पर क्लिक करेंगे। हालांकि यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, फिर भी हमें mobile recharge करना है तो यहाँ पर रिचार्ज वाले पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरा नेट थोड़ा स्लो है, ये पेज कट गया, इसे हम रिलोड करते हैं। यहाँ से कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करेंगे तो आपका पेज वहीं से ओपन हो जाएगा। हमारा वीडियो दोस्तों एक नंबर का और हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल वीडियो मिलेगा आप लोगों को। देखिए ओपन होना शुरू हो गया और इंटरफेस इस तरह का दिखेगा आपको। और यहाँ पर मोबाइल नंबर हमको ऐड करना है, तीर वाले निशान पर देखिए, और नीचे वाले पर जो आपकी जिस कंपनी का सिम है उस यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मेरा एयरटेल है तो एयरटेल हमको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ईस्ट यूपी ईस्ट दिखा रहा है नीचे। उसके बाद साइड में यहाँ पर आपको टॉपअप दिख जाएगा और फुल प्लान दिख जाएगा और अनलिमिटेड कॉल्स दिख जाएंगे जो आपको रिचार्ज करना है तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करना होगा। अनलिमिटेड कॉल्स के दिए हुए हैं यहाँ पर। जैसे ही आप एक सेलेक्ट करेंगे तो सिलेक्ट करेंगे तो अमाउंट वाले ऑप्शन में ऐड हो जाएगा ये।
तो चलिए हम कोई एक करके आपको बता रहे हैं।
यहाँ पर international roaming call top up plan unlimited calls यहाँ पर शो कर रहा है, तो इसमें से कोई सिलेक्ट करेंगे हम एक।
देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए अमाउंट वाले ऑप्शन में ऐड हो चुका है और यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नंबर चेक करके यहाँ पर पे कर देना होगा हमको। जैसे ही हम पे करेंगे यहाँ पर हमारा बैलेंस अकाउंट हमारे वॉलेट से कट जाएगा। और देखिए यहाँ पर सक्सेस दिखा दिया ग्रीन करके, तो हमारा ये रिचार्ज हो गया है। अगर अनसक्सेसफुल दिखाता है दोस्तों तो नहीं कटेगा। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।